Hello student, I am leelam chandrakar from department of zoology. आज का हमारा टॉपिक है asterias. asterias phylum Echinodermata का एनिमल है और इसे सी स्टार भी बोलते हैं या फिर इसी को स्टार फिश के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन इसमें फिश के जैसी कोई भी स्ट्रक्चर नहीं होती है। उसके बाद है क्लासिफिकेशन। फाइलम है इसका एकाइनोडर्मेटा, सब फाइलम है एस्टेरोजोआ, क्लास है स्टेलेरॉइडिया, ऑर्डर है फॉर्सिप्यूलेटिडा और जीनस है asterias या फिर इसी को हम स्टार फिश भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद है हैबिट एंड हैबिटेट, मतलब ये कहाँ रहता है, क्या खाता है और इसका स्वभाव कैसे होता है। तो स्टार फिश जो है वो समुद्र में रहती है, मेराइन वाटर के अंदर मिलती है और ये समुद्र के अंदर जो नीचे का रेतीला जो कीचड़ युक्त तल होता है वहाँ पर ये पाया जाता है। और ये कार्निवोरस मतलब कि मांसाहारी होते हैं, जो कि छोटे-छोटे क्रस्टेशियंस हैं, पॉलीकिट है, मोलस्कन्स है, उसको ये अपने फूड के रूप में लेता है, ठीक है। और इनमें ऑटोटोमी या फिर इसी को रीजनरेशन भी कहते हैं, तो इसमें रीजनरेशन की क्षमता पाई जाती है। मतलब अगर इसके बॉडी का कोई पार्ट टूट गया तो वो फिर से डेवलप हो जाता है, इसी को बोला जाता है रीजनरेशन, ठीक है। उसके बाद है इसमें एक्सटर्नल फीचर्स। तो जो, अ, asterias है वे पेंटामेरस होते हैं, पेंटामेरस और रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं और इसमें पांच भुजाएं पाई जाती हैं। तो यहाँ पर ये है स्टार फिश का एक्सटर्नल फीचर, ठीक है। ये इसका एबोरल व्यू है, मतलब कि, अ, डोर्सल साइड है और ये इसके बॉडी का वेंट्रल साइड है। तो जो स्टार फिश है वो पेंटामेरस रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं और इनके बॉडी में पांच आर्म्स निकली होती हैं, तो इस प्रकार से इसमें पांच भुजाएं होती हैं, ठीक है। और इनके बॉडी के दो पार्ट होते हैं, इसमें से एक होता है सेंट्रल डिस्क। तो यहाँ पे ये जो सेंटर है इसमें इस प्रकार से स्ट्रक्चर होती है जिसको बोला जाता है सेंट्रल डिस्क। और इन सेंट्रल डिस्क से पांच आर्म्स निकली होती हैं, तो ये इसकी पांच भुजाएं हैं, ठीक है। तो इसके बॉडी के दो पार्ट हैं, एक है सेंट्रल डिस्क और सेकंड होता है आर्म्स, जिसकी संख्या पाँच होती है। अब इनके बॉडी में एक होता है डोर्सल साइड और दूसरा होता है वेंट्रल साइड। इनके डोर्सल साइड को एबोरल सरफेस कहते हैं और इसके वेंट्रल साइड को बोला जाता है ओरल सरफेस, ठीक है। तो इनके जो वेंट्रल साइड है उस पर इसका माउथ होता है, तो यहाँ पे ये है इसके बॉडी का वेंट्रल साइड। तो इसकी ओ, अ, ये इसकी ओरल सरफेस हो गई, क्योंकि जिस ओर माउथ होता है वो कहलाती है ओरल सरफेस। तो ये यहाँ पे इसकी माउथ प्रेजेंट है, मतलब ये इसके बॉडी का ओरल सरफेस है। और जिस ओर एनस होता है वो कहलाती है एबोरल सरफेस। तो ये वाला जो है वो ये इसके बॉडी का एबोरल सरफेस है जिस पर इसका एनस पाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये डायग्राम में ये इसका एबोरल व्यू है और ये है ओरल व्यू। एबोरल व्यू मतलब ये इसके बॉडी का डोर्सल साइड है और ये है इनके बॉडी का वेंट्रल साइड। अब इसके जो ओरल और एबोरल सरफेस है उनमें कौन-कौन से स्ट्रक्चर मिलते हैं उसको देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसके एबोरल सरफेस को। तो एबोरल सरफेस में सबसे पहले है इसमें एनस, सेकंड होता है मेड्रिपोराइट, उसके बाद थर्ड है स्पाइंस, उसके बाद है पेपिली या फिर इसी को गिल्स भी बोलते हैं, और फोर्थ है पेडिसिलेराई, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसके एनस को। तो यहाँ पर ये जो डायग्राम है ये इनके बॉडी का एबोरल व्यू है और ये है ओरल व्यू। तो जो एबोरल, एबोरल व्यू होता है, एबोरल सरफेस होता है, वहाँ पे इसका एनस होता है। तो यहाँ पे एक छोटा सा पोर होता है जिसको बोला जाता है एनस। एनस जो है, इनका जो एलिमेंट्री कैनाल है वो इसी एनस के थ्रू बाहर ओपन होता है। उसके बाद इसमें जो सेकेंड पार्ट है वो है मेड्रिपोराइट। तो यहाँ पे ये है मेड्रिपोराइट, ठीक है। मेड्रिपोराइट जो है वो कैल्शियम कार्बोनेट की बनी हुई एक राउंडेड स्ट्रक्चर होती है और इसके अंदर लगभग 250 पोर्स पाई जाती हैं और इन पोर्स के द्वारा वाटर जो है वो इसके बॉडी के अंदर एंटर करता है, जो आगे चल कर के इसके वाटर वेस्कुलर सिस्टम के अंदर जाता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे ये है मेड्रिपोराइट। अब इसकी पोजीशन क्या है, तो यहाँ पे ये इसका आर्म्स है, ये है सेंट्रल डिस्क, ठीक है। इसकी जो भुजा है उसकी संख्या पाँच होती है। तो ये फर्स्ट है, ये सेकंड, थर्ड, फोर्थ और ये है फिफ्थ, ठीक है। तो दो आर्म के बीच में ये जो मेड्रिपोराइट है, मतलब कि ये है फर्स्ट आर्म और ये है सेकेंड आर्म, तो इनके जो जंक्शन होते हैं जहाँ पे ये जुड़ते हैं वहाँ पे ये मेड्रिपोराइट प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो जिस दो आर्म्स के बीच में ये मेड्रिपोराइट प्रेजेंट होते हैं उन दो आर्म्स को बोला जाता है बाइविलम, ठीक है। तो ये कहलाता है बाइवियम और बचे हुए बाकी के जो तीन आर्म्स हैं इसको ट्राइवियम बोला जाता है, ठीक है। उसके बाद इसमें थर्ड स्ट्रक्चर है स्पाइंस या फिर इसी को ट्यूबरकल भी बोलते हैं।
अब इसके बॉडी के जो डोर्सल सरफेस है, मतलब कि जो एबोरल सरफेस है, उस पर अगर देखोगे तो इसमें बहुत सारे स्पाइंस दिखाई देते हैं इस प्रकार से, ठीक है। इन्हें ट्यूबरकल्स भी बोलते हैं। इन स्पाइंस के चारों ओर और बीच बीच में छोटे छोटे चिमटी के समान स्ट्रक्चर पेडिसिलियाई पाई जाती हैं, ठीक है। साथ ही इसकी सरफेस पर फिंगर के समान खोखले आउटग्रोथ होते हैं, जिन्हें डर्मल ब्रैंकी या फिर गिल्स कहते हैं। तो एबोरा सरफेस पर ये तीनों स्ट्रक्चर मतलब कि स्पाइन, पेडिसिलियाई और गिल्स जो है वो पाए जाते हैं। अब अगर इसके बॉडी के सरफेस को देखोगे तो ये तीनों स्ट्रक्चर जो है वो एक जैसे दिखाई देते हैं, ये रेत के पार्टिकल्स जैसे दिखाई देते हैं, ठीक है। अब इसी का यहाँ पर एक पीस लिया गया है, इसमें ये तीनों स्ट्रक्चर हैं। तो यहाँ पे ये वाला जो बीच में है वो है ट्यूबरकल, जिसको स्पाइंस भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद ये है इसका डर्मल ब्रैंकी या फिर इसी को पेपुली या फिर गिल्स भी बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये है चिमटी के समान पेडिसिलियाई। तो ये जो स्पाइन है वे कैल्शियम का बना होता है और नॉन मूवेबल होता है, मतलब कि एक स्थान पर फिक्स होता है और ये प्रोटेक्शन का काम करता है। और जो डर्मल ब्रैंकी और पेडिसिलियाई है वे न केवल इसके एबोरा सरफेस पर होते हैं बल्कि ये इसके ओरा सरफेस पर भी पाए जाते हैं। और इसका जो ये पेडिसिलियाई है वे क्लीनिंग का काम करती हैं, मतलब अगर इसके बॉडी में कोई डस्ट या फिर पार्टिकल्स आ गए तो ये उसे क्लीन करने का काम करते हैं। और इसकी जो स्ट्रक्चर है वो इस प्रकार से चिमटी के समान होती हैं। तो ये क्लीनिंग का काम तो करता ही है, साथ ही ये फूड को कैप्चर करने का भी काम करता है, ठीक है। और यहाँ पे ये है इसका डर्मल ब्रैंकी या फिर इसी को गिल्स भी बोलते हैं। इसका काम होता है रेस्पिरेशन और एक्सक्रिएशन करना, ठीक है। उसके बाद है ओरल सरफेस। तो ये है इसका, इसके बॉडी का ओरल सरफेस, ठीक है। अब इसके अंतर्गत जो स्ट्रक्चर आती है उसमें से फर्स्ट है माउथ, सेकंड है एम्बुलेक्रल ग्रूव, थर्ड है ट्यूब फीट, फोर्थ है एम्बुलेक्रल स्पाइन और फिफ्थ है सेंस ऑर्गन। सेंस ऑर्गन के अंतर्गत इसके स्पाइन्स आते हैं, सॉरी आई स्पॉट आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसके माउथ को। तो यहाँ पे ओरल सरफेस में बीचों बीच इसका माउथ होता है। ये जो माउथ है वो पेंटागोनल पोर होता है और इस माउथ के चारों ओर एक मेम्ब्रेन होती है जिसे बोला जाता है प्री ओरल मेम्ब्रेन, ठीक है। और इस मेम्ब्रेन के चारों ओर छोटे-छोटे बकल स्पाइंस लगे होते हैं, ठीक है। तो इसमें ये इस प्रकार से छोटे-छोटे स्पाइन दिखाई दे रहा है जिसको बकल स्पाइन कहा जाता है। उसके बाद इसमें सेकेंड स्ट्रक्चर होता है एम्बुलेक्रल ग्रूव। तो यहाँ पर आर्म में बीचों बीच एम्बुलेक्रल ग्रूव होता है और इस एम्बुलेक्रल ग्रूव के ऊपर बहुत सारी स्पाइंस पाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये इसका बीच वाला पार्ट है एम्बुलेक्रल ग्रूव और इसमें इस प्रकार से स्पाइन लगे हुए हैं। इस स्पाइन को बोला जाता है एम्बुलेक्रल स्पाइन, ठीक है। और ये स्पाइन जो है वो एम्बुलेक्रल ग्रूव को बाहर बंद कर देते हैं एक कतार में लगकर, ताकि कोई जो बाहर से कोई भी इंसेक्ट या फिर कोई भी पार्टिकल्स है वो अंदर एंटर ना कर सके, ठीक है। और ये जो स्पाइन है वो मूवेबल होते हैं। उसके बाद है इसमें ट्यूब फीट, तो यहाँ पे ये है इसका ट्यूब फीट। अब इसका ये है इसका माउथ और ये है इसका ओरल रिंग, ठीक है। तो इस जो एम्बुलेक्रल ग्रूव है, ग्रूव के अंदर में एक कैनॉल होती है जिसको बोला जाता है रेडियल कैनॉल, और उस रेडियल कैनॉल के ऊपर साइड में लेटरल कैनॉल होती है, निकली होती है, ठीक है। और इस लेटरल कैनॉल के ऊपर ट्यूब फीट लगे होते हैं जो इसे चलने में हेल्प करती हैं, मतलब कि इसका जो ट्यूब फीट है वो लोकोमोटरी ऑर्गन होता है, इसी की हेल्प से ये लोकोमोशन करते हैं, मतलब कि एक जगह से दूसरे जगह वो चलते हैं। उसके बाद है टर्मिनल स्पाइन। तो स्टार फिश के वेंट्रल साइड में, मतलब कि जो ओरल सरफेस है उसमें अगर उसमें अगर इनके आर्म को, आर्म के जो एंड है उसको देखोगे तो ये है इसका आर्म का एंड वाला पार्ट, ठीक है। ये इसके जो एंड है वहाँ पे स्पाइन होते हैं, उसी स्पाइन को बोला जाता है टर्मिनल स्पाइन, ठीक है। उसके बाद है आई स्पॉट। तो ये जो टर्मिनल स्पाइन है उसके बेस के ऊपर एक छोटा सा गोल स्पॉट होता है जो आई स्पॉट कहलाता है, और इस आई स्पॉट के अंदर बहुत सारी ओसेलाई होती हैं, नेत्रक होते हैं जो कि फोटो रिसेप्टिंग होती हैं, मतलब कि देखने में हेल्प करती हैं। तो ये है इसकी बॉडी का एक्सटर्नल फीचर्स।